फैमिल स्वागत है आपके एको नई वीडियो में क्रिप्टो कालसी जिन्दाबाद, क्रिप्टो मार्केट जिन्दाबाद, क्रिप्ट अन्वेस्टर जिन्दाबाद तो भाई बात करने वाले है Cryptocurrency Market के बारे में कुछ बहुत important update आपका भाई आपके लिए लेक्या है Guys make sure कि आप वीडियो को पूरा देखें और वीडियो पसंद आए तो भाई एक like कर देना क्योंकि आपकी एक like से ना motivation मिलती है और लगातार Cryptocurrency Market में आपको update देने का भाई मज़ा कुछ अलग है लेकिन जब आप एक like कर देते हो तो लगता है कि आपना जो काम है वो लोगों के या family members के हमारे काम आ रहा है ठीक है तो start करते है उससे पहले भाई बस यही है कि like कर देना और पूरी वीडियो देख लेना क्योंकि important update में आपको देने वाला हूँ भाई आप मैंसे कितने लोग bull market का wait कर रहे है बस एक इसावाल है कितने लोग आप मैंसे bull market का wait कर रहे है comment box में लिख देना कि मैं कर रहा हूँ मैं आपका नाम पढ़ लूँ मतलब मैं समझ जाओंगी भाई आप wait कर रहे है अब bull market के लिए हमारे लिए सबसे important क्या है भाई वो है आपका bitcoin की halving ठीक है तो पहली update यही है कि bitcoin की halving को मात्र 385 days भचे है भाई अगर इतना इंतिजार करी लिया हमने तो 385 days जो है इसका थोड़ा सा और इंतिजार कर लेते है मुझे लगता कि जादा लंबा यह सफर होगा हमारा ठीक है लेकिन भाई bull market जब आएगी तो बहुत सारे लोग आने वाले हैं लेकिन हम वो होंगे जो कि beer market में भी टिक्के बैठे रहे ठीक है तो भाई 385 days बचे है यह पहली update है दूसरी update की तरफ यहापर बढ़ते हैं भाई दूसरी update आ रही है आपकी इंडिया से मैं आपको बता दूँ इंडिया में जितने भी gambling app है ठीक है जितने भी gambling app है या वो app है जिनके उपर betting की जाती है भाई उनके उपर regulation आ गही है और वो सारे के सारे जितने भी app है वो बंद हो सकते हैं यह कहना मेरा नहीं है यह कहना है the ministry of electronic and information technology ठीक है और यह जो बयाना है यह हो अगर exact यहाँ पर बताऊं तो you can check it out self regulatory organization मनाई जा रही है इंडिया के अंदर जो कि देखेगी कि यार country में कोई भी gambling वाले app ना चले तो भाई यह अच्छी बात है बाकि अगर आप in-depth पढ़ना चाहते हो तो आपके सामने भाई you can check it out आप इसे भी पढ़ सकते हो next update का है है इंडिया से ही और इंडिया में काफी हमारे भाईयों के साथ जो कि crypto में ही उनके साथ हो रहा है scam और scam किस तरह है देखो इस video में सिर्फ मैं इस scam के बारे में बात करने वाला हूं यहा जो जनता है उसको तो बारे मैं guide करो तो इसे की लिछ हो क्या रहा है थो मेरे देखो P2P क्या है अगर आपको अपने USDT बेचने है ठीक है तो बेचने का एक तरीका है कि आप किसी भी exchange के पर जाओ P2P का इस्तमाल करो और अपने USDT वहाँ पर बेच दो ठीक है बेच भी सकते हो खईद भी सकते हो third person से यानि कि बस exchange तो आपका एक platform है उसके पर आप buying selling कर सकते हैं USDT की किसी और person के साथ ठीक है अब क्या हो रहा है मेरे भाई जैसे कि example माँ आपको बताता हूँ अगर आपको USDT sell करने है ठीक है तो USDT sell कब करोगे आप आपके account पर पैसा आना चीए सामने वाले बंदे से तभी तो आप sell करोगे अपनी USDT अब एक condition बैठती है देखो एक normal condition वो होगी कि आपने USDT बेज दिये सामने से पैसा आ गया clear यहीं पर सब कुछ बात आपका settlement होगी यह transaction आपकी complete होगी लेकिन अगर हम आपको कहूं कि भाई आपने USDT बेज दिये फिर आपके bank account में पैसे भी आ गए यह ठीक है लेकिन जो जिसने पैसे बेजे हैं वो IT में जाके या cybercrime में जाके एक complaint कर देता है आपके खिलाफ कि भाई इस account में मेरे जो पैसा है वो गलती से चले गया ठीक है यह इस account वाले ने मेरा पैसा चोरी कर लिए तो भाई कैसा ल P2P का थोड़ा इस्तमाल जो है ना थोड़ा सा रोक के करो क्योंकि बहुत सारा जो है ना आप यहां पर खुद सकते हैं मेरे भाई कमेंट लिका हुआ है कि इंटरनेशनल एक्षेश के उपर P2P कर रहे है तो स्कैम हो रहा है मैं साथ तो भाई आपको बचने का सिर्फ तरी माइल स्टोन अचीव होने वाला है क्रिप्टो कांसी मार्केट में और माइल स्टोन क्या है भाई वन मिलियन वालेट यानि की दस लाक वालेट ऐसे होने वाले है पूरी दुनिया में जिनके अंदर एक एक बिटकोईन तो पढ़ा ही हुआ है अभी कितने हो रहे हैं साथ हजार वालेट जब और बढ़ जाएंगे तो भाई एक मिलियन के जो टार्गेट है वो अचीव हो जाएगा और यह माइल स्टोन हो जाएगा यह आज तक ऐसा नहीं हुआ वैसे मैं आपको बता दू यह पहले हुआ था एक बार लेकिन भाई दस लाक वालेट एक बिट आपकी इंडिया से आ रही है तो CVDC जो आप सभी को पता है Central Bank Digital Currency भाई जो आपका RVA यह Reserve Bank of India है उन्होंने एक टार्गेट बनाया है अब कि अगले तीन महीने में हम एक मिलियन एक मिलियन CVDC यूजर्स पूरे इंडिया में बना देंगे या एक मिलियन जो यूजर्स हैं उन रख दी है बाकी बहुत सारे लोग जो है ना वो यह सवाल उठा रहे हैं कि भाई CVDC जो है ना जो हमारा सेंट्रलाइज है वैसे मनी तो हमारा जो फियर्ट है वो तो हमारा सेंट्रलाइज है इसको और ज्यादा सेंट्रलाइज में लेके आ रहे हैं कि आपका पैसा जो है व आपको इससे स्कैम के बारे में बताने वाल हूँ, आजकल आप बहुत लोग सुनने होंगे कि भाई एरडॉप चली है, एरडॉप हो रही है, यहां से एरडॉप लेलो, महां से एरडॉप लेलो, यह कर लो, वो कर लो, भाई थोड़ा सा बचके रहना, क्योंकि एरडॉप के अंदर भी हो रहा है स्कैम, मैं आपको बता दूँ ट्रly वालेट, ट्रly वेव, श्पाइडल लेव करके एक आपके कम्प्यूटर में डाल दिये जाते हैं, डालने के बाद आपके जो वालेट हैं, उनको हैक और दिया जाता है, तो भाई बहुत सारी जो free airdrop है ना आज कल आप देख रहे हो पूरी market में airdrop चल ला है भाई अपना जो main wallet है ना उससे कभी भी airdrop न ले ठीक है और कभी भी airdrop मतलब participate ही मत करो आप airdrop में जो कि आपका main wallet है उससे ठीक है दूसरा wallet बना लो लेकिन जो main wallet है उससे मत करना क्योंकि हो सकता है मेरे भाई आपके wallet में भी यह जो virus है यह आजा है और आपके जो fund है उसको गायब कर दिया जाए तो भाई थोड़ा सा बचके रहे ना बाकी यह update है और airdrop आज कल बहुँ चल लिए तो मैंने आपको यह update बता दिये गाईस नेक्स अपडेट आपकी DYDX की तरफ से है तो आप सभी को पता है कि DYDX जो है वो एक crypto exchange है ठीक है भाई यह जो crypto exchange है वो अपने Canada के जितने भी business के low up यह जितने भी काम है उसको बंद कर रहा है और बंद करने का reason यह है कि इसके अंदर ना थोड़ी से DYDX के अंदर जो exchange है यह बहुत पुराना exchange है वहला है मैं आपको बता दूँ ठीक है यह जो exchange है इसके उपर थोड़ा सा कुछ मनी लॉंडिंग का रोप लगा है Canada के अंदर तो उस वह से यह उसके CEO हैं जो आपके सामने है ठीक है तो यह ना अपना जो CEO है इनका नाम है Antonio जलियाओनो ठीक है यह अपना जितना भी operation है Canada के अंदर बंद कर रहे है तो भाई DYDX exchange अप Canada के अंदर बंद हो चुका है हलाकि 14 तारिक को बंद होगा अभी 7 दिन का ultimatum दिया है जितरे भी users है DYDX के Canada के अंदर के अपना fund निकाल लो ठीक है नेक्स अपडेट आपकी भाई यह जो व्यक्ति है ना इसका नाम है Craig ठीक है इसका नाम है Craig राइट ठीक है तो यह ना अपने आपको क्या बताता है यह Bitcoin का founder बताता है यानि कि अपने आपको यह Satoshi Nakamoto बताता है कि मैं यहू Satoshi Nakamoto तो इन्होंने ना अभी आप सभी को बताए कि दो दिन पहले एक update निकल का आई थी कि MacBook के अंदर ना white paper पड़ा हूँ है Bitcoin का ठीक है तो उसके उपर ना इन्होंने MacBook को मतलब या Apple को आप कहलो Apple को ना Apple के उपर इन्होंने तंच कसा है कि यह गलत बात है और कहीं न कहीं जो Apple है ना उसके उपर copyright डालने का violating मतलब जो violate करने है copyright उसका आरोप लगाया है Apple के उपर इन्होंने बागी मैं आपको बता दूँ यह बिल्कुल भी clear नहीं है कि यह founder है Bitcoin के यह सिर्फ self और को proclaimed यानि कि अपने आप अपना हवा बना रुकिए कि भाई मैं Bitcoin का founder हूँ वो है व्यवक्ति ठीक है तो यह आपकी market के update होगी thank you so much by tech and nbcf market की बताइए अप्डेट कैसी लेगी आपको और next video में मिलता हूँ तब तक तक अपने ध्यान रखें बाइट